शंकर नाले की दुर्दशा को लेकर भाजपा पार्षदों ने दुर्ग निगम पर साधा निशाना, कहा सिर्फ सफाई के नाम पर हो रही है खानापूर्ति। दुर्ग शहर के मध्य से बहने वाले शंकर नाले का सौंदर्यीकरण और सफाई को लेकर कई वर्षों से कार्य किए जा रहे हैं। इस बार भी मानसून से पहले दुर्ग नगर निगम इसकी सफाई को लेकर कार्य प्रारंभ कराया है, जिस पर भाजपा के वार्ड 12 के पार्षद अजीत वैद ने इसे सिर्फ खानापूर्ति का हवाला देते हुए शहर की जनता को गुमराह करने का कारण बताया है। गौरतलब है कि बारिश के चलते शहर के कई वार्डों में पानी भर जाने की शिकायत लगातार होती रहती है, जिसके चलते दुर्ग नगर निगम के द्वारा सभी छोटी नालियों, नालों के साथ शंकर नाले की भी सफाई कराई जाती है, जिसके चलते अभी इसमें कार्य कराए जा रहे हैं। भाजपा के पार्षद ने इस आधे अधूरे कार्य को लेकर अपनी नाराजगी जताई है।
ये शंकर नाला है, इसका नवनिर्माण किया गया है। विगत छः सात साल पहले छः सात महीना पहले और इनके जो यहाँ के जो ठेकेदार लोग थे, वो उनको मैंने एक बार और सूचना दिया था कि इसे सफाई कराओ। सफाई तो अभी तक हुई नहीं है और ज़्यादा कचरा हो गया है इतना यहाँ से लेके वहाँ तक। आने वाला अभी महीने दो महीने में बरसात आ जाएगी बरसात आएगा फिर शहर वो वापस पानी से भर जाएगा। माननीय महापौर जी और हमारे शहर के विधायक जी जो आज आडंबर रच रहे हैं सफाई को लेकर के, ये धरातल पे कुछ भी नहीं है, सिर्फ ये हवा हवाई सफाई करा रहे हैं, हवा हवाई विकास की रचना रच रहे हैं, जबकि धरातल पे आज आप देखेंगे विगत कई वर्षों से मैं देख रहा हूँ शंकर नाला सफाई होने वाला है, शंकर नाला नवनिर्माण होने वाला है, बस ये सिर्फ पेपरों पे और वचनों पे ही रहता है। जैसा कि जनता जानती है कांग्रेस की कथनी और करनी पे ज़मीन और आसमान का अंतर है। आज ये जीता जागता सबूत शंकर नाला में दिखाई दे रहा है। यहाँ की सफाई अगर वापस नहीं की गई तो शंकर नगर पूरा हरना बांधा यहाँ तक कि मालवीय नगर से लेकर के पूरा का पूरा शहर डूब जाता है, सिर्फ और सिर्फ ये शंकर नाला की सफाई नहीं होने के कारण। जय हिंद, जय भारत, जय छत्तीसगढ़।
ग्रैंड ACN news के लिए दुर्ग से नसीम फारूकी की report.